Hello everyone, welcome to our channel. आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे हमारे जो सोशोलॉजिकल थिंकर हैं सोरोकिन, इनकी थ्योरीज के बारे में। यहाँ से क्वेश्चंस पुटअप होते हैं एग्जाम में, तो इनको अच्छे से पढ़िएगा। आपके बुक से क्वेश्चन बन सकता है या फिर इनकी थ्योरी से क्वेश्चन बन सकता है, तो ये दो पार्ट में जाएगा। इसको हम पढ़ेंगे अच्छे से और अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो आज इसका है पहला पार्ट, जिसमें हम सबसे पहले देखेंगे कि जो सोरोकिन है इनकी कृतियाँ कौन-कौन सी हैं। ठीक है, इनको बताने से पहले मैं एक चीज़ बताऊं कि ये पहले इनका जो जन्म था वो दूसरे कंट्री में हुआ, रसिया में, बट बाद में ये अमेरिका में शिफ्ट हो गए, तो इनको अमेरिकन नागरिकता मिल गई, तो इसीलिए सोरोकिन को अमेरिकन समाजशास्त्री माना जाता है। ठीक है, तो कभी भी एग्ज़ाम में पूछता है कि कहाँ के समाजशास्त्री थे, तो ये अमेरिकन समाजशास्त्री थे। तो अब इनकी पुस्तकें देख लेते हैं। पहली बुक है क्राइम एंड पनिशमेंट, बहुत इम्पोर्टेंट बुक है, जिसमें इन्होंने अपराध और उनके दंड कितने प्रकार के समाज कैसे देता है इसके बारे में बताया है। अगली पुस्तक है elements of sociology, system of sociology, the sociology of revolution. ये जो इनकी पुस्तक है द sociology ऑफ रेवोल्यूशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्रांति का समाजशास्त्र, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है। अगली पुस्तक है कंटेम्प्रेरी सोशोलॉजिकल थियरी, जो अभी के टाइम के जो भी समाजशास्त्र के जो सिद्धांत हैं इसके बारे में इन्होंने इसमें लिखा हुआ है, कंटेम्प्रेरी सोशोलॉजिकल थियरी। अगली बुक है सोशल एंड कल्चरल डायनामिक्स। इनका जो सामाजिक परिवर्तन का सिद्धांत है वो इसी बुक में आया था, सोशल एंड कल्चरल डायनामिक्स में इन्होंने अपना थ्योरी दी थी सोशल चेंज की, या फिर कह सकते हैं सामाजिक परिवर्तन की। ठीक है, social and cultural dynamics book में। अगली बुक है the crisis of our age, मतलब हमारी एज का, हमारे युग का संकट क्या है। एंड नेक्स्ट बुक है man and society in calamity, and last book है सोसाइटी कल्चर एंड पर्सनैलिटी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सोसाइटी कल्चर एंड पर्सनैलिटी, समाज, संस्कृति और व्यक्तित्व। ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, ये पूछ सकता है, तो ये बिल्कुल याद कर लीजिएगा। तो ये इनकी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, इनको फॉलो करते हुए बाद में मर्टन इनसे काफ़ी ज़्यादा प्रभावित रहे थे। तो इनकी कुछ जो प्रमुख सिद्धांत हैं उनके बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं ये किस संप्रदाय से थे। तो जैसे सिमेल को हमने पढ़ा तो सिमेल स्वरूपात्मक संप्रदाय के थे, लेकिन सोरोकिन जो हैं ये इनके विपरीत हैं। सोरोकिन समन्वयात्मक संप्रदाय से आते हैं जो कि जो समन्वयात्मक संप्रदाय के जो समर्थक होते हैं वो मानते हैं कि समाजशास्त्र एक समन्वयात्मक विज्ञान है, एक सामान्य विज्ञान है। ठीक है, प्ररूपवादी संप्रदाय क्या मानता है या स्वरूपात्मक कि समाजशास्त्र एक विशिष्ट विज्ञान है, लेकिन समन्वयात्मक वाले मानते हैं कि समाजशास्त्र एक सामान्य विज्ञान है, इसमें हम सामान्य घटनाओं का अध्ययन करते हैं। तो इन्होंने समाजशास्त्र के समन्वयात्मक संप्रदाय का समर्थन किया और बताया कि जो समाजशास्त्र है ये सामाजिक सांस्कृतिक घटनाओं और उसके स्वरूपों का सामान्य विज्ञान है। ठीक है, सामान्य विज्ञान है तो, लेकिन इसमें क्या अध्ययन होता है? सामाजिक सांस्कृतिक घटनाएं और उनके स्वरूपों का अध्ययन होता है इसमें। यहाँ पे इन्होंने एन प्लस वन का सूत्र दिया था जो कि काफ़ी फेमस है, जिसको मैंने पहले की वीडियो में बताया हुआ है, तो अभी यहाँ पे उसको ज़्यादा डिस्क्राइब नहीं करूँगी, बस शॉर्ट में बता रही हूँ। जो सोरोकिन थे, इनका मानना था कि जो प्रेजेंट टाइम का जो sociology है इसमें बेकार के सिद्धांतों का भंडार लग गया। मतलब ऐसे थियरीज बहुत ज़्यादा आ गई हैं जिनका कोई मतलब नहीं है, जो बिल्कुल ऐसे ही एवे एवे टाइप की हैं, जो बिल्कुल निरर्थक टाइप की हैं। तो इसीलिए इन्होंने समाजशास्त्र को व्याधिकीय सिद्धांतों का अजायब घर माना। क्या कहा? समाजशास्त्र व्याधिकीय सिद्धांतों का अजायब घर है। व्याधिकीय सिद्धांत मतलब जो बिल्कुल जिनका बहुत ज़्यादा काम नहीं है, ऐसे सिद्धांतों की भरमार लग गई। इन्होंने कहा कि समाजशास्त्र में ऐसे सिद्धांतों की भरमार लग गई है जिसका कोई काम नहीं है। समाजशास्त्र में निरर्थक घास फूस और बेकार के विचारों का अंबार लग गया। इसीलिए इन्होंने बोला कि समाजशास्त्र व्याधिकीय सिद्धांतों का अजायब घर है। अब जो इनका प्रमुख सिद्धांत है सामाजिक स्तरीकरण, इसके बारे में हम थोड़ा सा जानेंगे कि स्तरीकरण को इन्होंने क्या माना। तो स्तरीकरण का मतलब होता है स्तरों में विभाजन, ठीक है, ऊंच नीच के क्रम में विभाजन। तो इन्होंने स्तरीकरण को विभेदीकरण से जोड़ा कि पहले लोगों में विभेदीकरण होता है, उसके बाद स्तरीकरण होता है। इन्होंने लिखा कि स्तरीकरण का अर्थ है विभेदीकरण, कि पहले विभेदीकरण होगा उसके बाद ही लोगों में ऊंच नीच का क्रम का बंटवारा होगा। तो इन्होंने परिभाषा दी स्तरीकरण की कि अध्यारोपित रोपित वर्गों का विभेदीकरण जिसमें उच्चता और निम्नता पाई जाती है। अध्यारोपित और रोपित मतलब वो चाहे अचीव्ड हों या फिर थोप गए हों, ठीक, या तो हमने अचीव करे हों या फिर वो हमको जन्मजात मिली हो। ऐसे वर्गों में बंटवारा, ऐसे वर्गों में विभेदीकरण समाज का, और इनमें क्या है, उच्चता और निम्नता का क्रम पाया जाता है। उच्चता और निम्नता का मतलब कोई उच्च है तो कोई उससे निम्न है, ये सीक्वेंस पाया जाता है। इस स्तरीकरण का आधार, ये जो उच्चता निम्नता का क्रम है, इसका आधार क्या है, समाज के सदस्यों के अधिकार, सुविधा और कर्तव्यों तथा शक्ति के प्रभाव का असमान वितरण होता है। ये जो स्तरीकरण है इसका आधार है समाज के सदस्यों के लिए जो अधिकार, कुछ लोगों को ज़्यादा अधिकार दिए गए, कुछ लोगों को कम दे दिए गए कि जैसे कोई समाज में किसी को उच्च परिस्थिति प्राप्त है तो उसको सभी सामाजिक, सभी नागरिक सुविधाएँ प्राप्त हैं, उसको सम्मान भी मिलता है, उसकी आर्थिक परिस्थिति भी ऊंची, तो कुछ लोगों को ज़्यादा अधिकार दे दिए गए और कुछ लोग बिल्कुल उससे वंचित कर दिए गए। तो अधिकारों का बंटवारा है, प्लस कुछ एक्स्ट्रा सुविधाएं दी जाती हैं कुछ लोगों को और कुछ लोग उससे वंचित रह जाते हैं। आप समाज में देखोगे तो जो हायरार्की है, जो जाति को अगर आप ले लो तो जाति में आप ये चीज़ बहुत अच्छे से देख सकते हो कि कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा विशेषाधिकार दिए गए हैं, कुछ लोगों को नहीं दिए गए हैं। तो ये क्या है, स्तरीकरण का आधार है कि कुछ लोगों को अधिकार ज़्यादा दिए गए, कुछ लोगों को ज़्यादा सुविधाएं दी गई, उनको कर्तव्य निभाने के लिए बोला गया, लेकिन बाकी लोग उससे वंचित रह गए। और कुछ लोगों को शक्ति ज़्यादा दे दी गई, क्योंकि शक्ति के प्रभाव का असमान वितरण होता है। मतलब कि कुछ लोग के पास पावर ज़्यादा हो गई और जो बाकी बचे हुए लोग रह गए उनके पास शक्ति कम हो गई, वो किसी को आदेश नहीं दे सकते थे बल्कि लोगों के आदेश के अधीन हो गए। तो ये है स्तरीकरण। अच्छा, स्तरीकरण की जो परिभाषा है बहुत ज़्यादा मिलती जुलती है, तो यहाँ पे आप इसको ये याद रखना, जहाँ भी आता है अध्यारोपित रोपित वर्गों का विभेदीकरण, उच्चता निम्नता का क्रम, तो आप सोरोकिन लगा देना, बाकी तो सबकी थोड़ी थोड़ी मैच करती होती है। तो डेफिनेशन याद करने का बढ़िया सा तरीका है, हर एक थिंकर के साथ एक कीवर्ड जोड़ दो कि ये कीवर्ड आएगा तो हम ये लगा देंगे, और बाकी तो मैच मैच करती होती हैं तो वहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट होती है, ठीक है। तो ऐसे याद करेंगे। सोरोकिन ने स्तरीकरण के तीन आधार माने, कौन कौन से? पहला माना आर्थिक आधार, दूसरा राजनैतिक और तीसरा व्यावसायिक। अच्छा, इन्होंने देखो सामाजिक आधार नहीं माना है, ठीक है, सामाजिक आधार को नकार दिया है। तो मे बी एग्जाम में ये चीज़ पूछ सकता है कि स्तरीकरण के कौन से आधार को इन्होंने नहीं माना है, उसमें से चार दे देगा, या कौन सा माना है। तो आपको आर्थिक, राजनैतिक और व्यावसायिक आधार पर करना है, सामाजिक आधार इन्होंने नहीं माना। जो समाज में ऊंच नीच पाई जाती है वो चीज़ को इन्होंने नकारा है। व्यवसाय के आधार पर जो उच्च उच्च निम्न, मतलब किसी का व्यवसाय ज़्यादा अच्छा माना जाता है, किसी का निम्न माना जाता है, और राजनीतिक आधार पर किसी को ज़्यादा शक्ति प्राप्त होती है, कोई शक्ति विहीन होता है। आर्थिक आधार पर किसी के पास ज़्यादा पैसे होते हैं, किसी के पास कम पैसे होते हैं या बिल्कुल नहीं होते हैं। तो ये तीन आधार इन्होंने माने हैं, सामाजिक आधार नहीं माना है, ठीक है। सोरोकिन ने माना कि ये जो तीनों क्षेत्र हैं ये एक दूसरे से संबंधित रहते हैं। ये तीनों क्षेत्र आर्थिक, राजनैतिक और व्यावसायिक, ये तीनों जो क्षेत्र हैं एक दूसरे से संबंधित रहते हैं। मतलब कि आप ना तो सिर्फ आर्थिक को अलग कर सकते हो, ना राजनैतिक को अलग कर सकते हो और ना ही व्यावसायिक को अलग कर सकते हो। इन्होंने कहा कि एक में जब परिवर्तन होता है तो दूसरे में खुद से ही परिवर्तन हो जाता है। सपोज दैट किसी की आर्थिक स्थिति बदली, आ, जैसे किसी के पास पैसे कम थे पहले, फिर समहाउ उसने मेहनत करी या फिर क्या हुआ, उसके पास पैसे बहुत ज़्यादा हो गए, ठीक। अब वो उसकी आर्थिक स्थिति ऊंची हो गई, यहाँ पे आ गया वो। तो जब उसकी आर्थिक स्थिति बदलेगी तो जाहिर सी बात है कि उसका व्यवसाय भी बदल जाए, क्योंकि पैसे जब ज़्यादा होते हैं तो व्यक्ति अपना उसी के अकॉर्डिंग काम करना शुरू कर देता है, तो उसके व्यवसाय में भी परिवर्तन आ जाता है। तो जब व्यवसाय बदल गया तो फिर क्या होगा, राजनीति में भी उसकी बात मानी जाने लगेगी, क्योंकि जो लोगों के पास पैसा ज़्यादा है, व्यवसाय अच्छा है, तो वो लोग इलेक्शन वगैरह लड़ सकते हैं या नहीं लड़ सकते। तो जो लोग लड़ रहे हैं उनको पैसे देते हैं और उनका सपोर्ट करते हैं, तो इस तरीके से जो लोग नेता लोग हैं उनका सपोर्ट करते हैं, ठीक। तो उसकी राजनीतिक स्थिति भी अच्छी हो गई। अब मान लो कि किसी की राज अब राजनीतिक स्थिति अच्छी है, बहुत ज़्यादा ऊंची राजनीतिक स्थिति है, मतलब उसको बहुत ज़्यादा पावर मिला हुआ है पॉलिटिकल। अब पॉलिटिकल पावर मिला हुआ है तो वो मनचाहा तरीके से पैसे कमा सकता है, ठीक। अब उसके पास पैसे हो गए तो उसकी व्यवसायिक स्थिति अच्छी हो सकती है, तो यानी राजनीतिक में परिवर्तन होगा तो भी दोनों बदल जाएंगे। अब मान लो कि किसी की व्यवसायिक स्थिति अच्छी हो गई, किसी ने अच्छा व्यवसाय करना शुरू कर दिया, तो जब व्यवसाय अच्छा हो गया तो उसका क्या हुआ, फिर उसकी आर्थिक स्थिति बदल गई, मतलब उसके पास पैसे आने लगे ढेर सारे। जब ढेर सारे पैसे आने लगे तो उसको धीरे धीरे करके उसको पॉलिटिकल पावर भी मिल गई। तो ये तीनों क्षेत्र आपस में एक दूसरे से संबंधित रहते हैं। एक में परिवर्तन होगा तो दूसरे में खुद से ही परिवर्तन हो जाएगा। तो ये तीनों ही जो स्थितियां हैं एक दूसरे से इनको हम भिन्न नहीं कर सकते। हम आर्थिक को अलग नहीं कर सकते, राजनीतिक को अलग नहीं कर सकते, व्यवसायिक को अलग नहीं कर सकते, क्योंकि ये एक पर्सन पे तीनों एक दूसरे से जुड़ी हुई ऐसे चलती हैं। तो इसी को इन्होंने नाम दिया आसन्न परिवर्तन सिद्धांत, ठीक। ये पूछ सकता है स्तरीकरण का आसन्न परिवर्तन सिद्धांत किसने दिया था, तो स्तरीकरण का आसन्न परिवर्तन सिद्धांत दिया सोरोकिन ने। आसन्न परिवर्तन मतलब जुड़ा हुआ, आपस में जुड़ा हुआ चलता है। तो जुड़ा हुआ क्या चलता है, यही तीनों जो परिस्थितियां हैं, तीन आधार हैं स्तरीकरण के, ये आपस में जुड़े हुए चलते हैं, इनको हम अलग नहीं कर सकते। एक में परिवर्तन होगा तो दूसरे में परिवर्तन हो जाएगा। तो आसन्न परिवर्तन सिद्धांत किसने दिया था, सोरोकिन ने दिया था। ऐसे ही पढ़ते रहिए, अपने गोल की तरफ आगे बढ़ते रहिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.